हेलो दोस्तों, आपका Rana Classes में आपका स्वागत है। आज आपको मैं बताऊंगा बिहार की राजव्यवस्था के बारे में। ये BPSC pre, bssc, bihar daroga, bihar police आदि परीक्षाओं में काफ़ी मदद करेगी। तो <clears throat> शुरू करते हैं बिहार की राजव्यवस्था। इसे, इस वीडियो को अंत तक देखना ना भूलें, काफ़ी लाभदायक है। तो बिहार में क्या है, द्विसदनात्मक विधायिका के अंतर्गत विधानसभा और विधान परिषद है। यहाँ कितने सदनात्मक विधायिका हैं? द्विसदन, दो सदन हैं यहाँ, विधानसभा और विधान परिषद। टोटल अभी लगभग कितने राज्य हैं? आठ हैं। पूछा जाएगा कि द्विसदनात्मक विधायिका वाले राज्य की संख्या कितनी है, तो हो जाएगा आठ। विधानसभा और विधान परिषद है बिहार में। अब है राज्य की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रधान कौन होता है, ये पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव में। राज्य की कार्यपालिका का संवैधानिक प्रधान राज्यपाल होता है, जबकि वास्तविक प्रमुख कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। पूछा जाएगा कि राज्य की कार्यपालिका का वास्तविक प्रमुख कौन होता है, तो मुख्यमंत्री होता है। तो राज्य के मुख्य सचिव के अधीन क्या होता है? पटना में एक व्यवस्थित सचिवालय है। तो पटना में सचिवालय है, वो उसका हेड कौन होता है? मुख्य सचिव। पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश न्यायमूर्ति भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा सर्वोच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश भी रहे हैं। तो पूछा जाएगा कि कौन सा है जो कि पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश है जो कि न्यायमूर्ति बने हैं, सर्वोच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश, उनका नाम क्या है? भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा। इस सर्वोच्च पद पर आसीन होने वाले वे बिहार के प्रथम न्यायाधीश थे। भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा कौन थे? पहले न्यायाधीश थे जो सर्वोच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश बने थे। बिहार में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है? तो बिहार में अब तक है जो कि आठ बार राष्ट्रपति शासन लागू किया जा चुका है। पूछा जाएगा कि कितने बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है, तो आठ बार। इक्यानवेवां संविधान संशोधन के अनुसार बिहार में मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद की कुल सदस्य संख्या कितनी से अधिक नहीं हो सकती है? तो छत्तीसवीं से अधिक। पूछा जा सकता है कि मंत्रिपरिषद की कुल छत्तीस से अधिक नहीं हो सकती, किस संविधान संशोधन के अंतर्गत? तो एका इक्यानवा संविधान संशोधन। अब बिहार विधान परिषद में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है, ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन। तो बिहार विधान परिषद में कुल सदस्यों की संख्या सेवेंटी फाइव है।
विधान परिषद क्या है? एक अस्थायी सदन है तथा इसके सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष होता है। तो राज्यसभा सेंट्रल में है अस्थायी सदन और उसी तरह राज्य में विधान परिषद होता है अस्थायी सदन, इसके छः वर्षों के लिए चुना जाता है। बिहार विधान परिषद के प्रथम सभापति का क्या नाम था? ये पूछा जा सकता है। बिहार विधान परिषद के प्रथम सभापति का नाम था राजीव रंजन प्रसाद सिन्हा। उनके प्रथम सभापति का क्या नाम था? राजीव प्रसाद सिन्हा। बिहार विधानसभा का गठन किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? एक सौ सत्तर के तहत। इसमें क्या होता है? बिहार इसमें होता है बिहार राज्य के वयस्क मतदाता द्वारा चुने गए सदस्य द्वारा होता है। तो पूछा जाएगा कि बिहार विधानसभा का गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है संविधान के? 170 के तहत। और ये वयस्क वयस्क मतलब 18 वर्ष से ऊपर महिला या पुरुष रहेंगे वो वोट करते हैं। बिहार विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? ये है दो सौ तैंतालीस। कुल सदस्यों की संख्या विधानसभा में कितनी है? दो सौ तैंतालीस। एक सौ बहत्तर दो के अनुसार बिहार विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष का होता है। कार्यकाल जो है बिहार विधानसभा का कार्यकाल वो किस अनुच्छेद के तहत है संविधान के? एक सौ बहत्तर का दो अनुच्छेद के तहत। अनुच्छेद 178 के अनुसार विधानसभा के सदस्य अपने सदस्य सदस्यों में से अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष का चुनाव करते हैं। तो किसके अध्यक्ष का जो चुनाव होता है विधानसभा का उपाध्यक्ष का, वो किस अनुच्छेद के तहत होता है? तो ये हो गया एक एक सौ अठहत्तर के अनुसार। तो पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 9 फरवरी 1916 को हुई थी। पटना में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? 9 फरवरी 1916 को। पटना उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में कितने भागों को विभाजित किया जाता है? तो तीन भागों में विभाजित किया है। कौन कौन है? आरंभिक, अपीलीय संबंधी तथा प्रशासनिक क्षेत्राधिकार। तीन गो, आरंभिक, अपीलीय और प्रशासनिक क्षेत्राधिकार। आरंभिक क्षेत्र अधिकार के अंतर्गत संविधान की व्याख्या तथा नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा संबंधी मामले आते हैं। किस तरह के मामले आते हैं आरंभिक क्षेत्र अधिकार के अंतर्गत? संविधान की व्याख्या तथा नागरिकों के अधिकारों की। अपील संबंधी क्षेत्राधिकार के तहत कौन सा मामला सुना जा सकता है? अपने अधीनस्थ न्यायालयों के विरुद्ध दीवानी और फौजदारी मामलों को, मतलब जो नीचे के न्यायालय हैं उनके विरुद्ध दीवानी और फौजदारी मामले अकेले सुन सकता है। प्रशासकीय क्षेत्र के अधिकार के तहत अंतर्गत राज्य की सभी अधीनस्थ न्यायालयों के निरीक्षण तथा उन पर नियंत्रण शामिल है। प्रशासकीय क्षेत्र अधिकार के अंतर्गत क्या है? राज्य की सभी अधीनस्थ न्यायालयों के निरीक्षण कर सकते हैं और तथा उसका नियंत्रण भी किया जा सकता है।
पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सहायता से क्या क्या नियुक्त होता है? तीन रजिस्ट्रार, चार संयुक्त रजिस्ट्रार। तो उच्च न्यायालय मुख्य न्याय, पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सहायता के लिए तीन रजिस्ट्रार, चार संयुक्त और चार संयुक्त रजिस्ट्रार नियुक्त होते हैं। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 में संघीय लोक सेवा आयोग तथा राज्यों के लिए राज्य लोक सेवा आयोग की व्यवस्था है। तो संविधान के कितने अनुच्छेद के तहत संघीय लोक सेवा आयोग और राज्य आयोग के लिए राज्य लोक सेवा आयोग की व्यवस्था है? अनुच्छेद 315 के तहत। बिहार लोक सेवा आयोग राजपत्रित तथा अराजपत्रित पदों की नियुक्ति की अनुशंसा हेतु प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन करता है। तो बिहार लोक सेवा आयोग क्या करता है? राजपत्रित तथा अराजपत्रित पदों की नियुक्ति की अनुशंसा हेतु प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन करता है, जैसे बीपीएससी हो गया। बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति संविधान के अनुसार राज्यपाल करता है। तो बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? संविधान के अनुसार राज्यपाल। लेकिन व्यवहार में क्या होता है? मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद की परामर्श से करता है, क्योंकि मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की परामर्श से करता है। इनके कार्यकाल क्या होते हैं? लोक बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष तथा समय सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छः वर्ष। तो पूछा जा सकता है परीक्षा में कि बीपीएससी के अध्यक्ष तथा सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो छः वर्षों का होता है। संविधान के अनुच्छेद 316 के अनुसार लोक सेवा आयोग के सदस्यों की सेवा छः वर्ष अथवा बासठ वर्ष, जो भी आयु तक है वो पहले हो ली जा सकती है। मतलब कितने वर्ष तक काम करेंगे? सदस्यों की सेवा छः वर्ष होगी और बासठ वर्ष जो आयु पूरा हो गई हो उससे पहले ली जा सकती है। किस अनुच्छेद के तहत? 316 के तहत। बिहार राज्य का प्रशासनिक मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो पटना स्थित सचिवालय में है। बिहार राज्य का प्रशासनिक मुख्यालय कहाँ है? पटना स्थित सचिवालय में। वर्तमान में सचिवालय के कुल कितने विभागों का गठन किया गया? इसमें बाईस से ज़्यादा गठन किया गया, शायद चालीस के आसपास। इसका कन्फर्म होने पर कमेंट बॉक्स में बताऊंगा। तो वर्तमान में सचिवालय के कुल कितने विभागों का गठन किया है? यह पुराना डाटा है, बाईस विभागों का। सचिवालय का प्रधान कौन क्या कहलाता है? मुख्य सचिव। तो सचिवालय का प्रधान क्या कहलाता है? मुख्य सचिव। मुख्य सचिव क्या होता है? राज्य सरकार का प्रमुख जनसंपर्क पदाधिकारी होता है। तो परीक्षा में इस तरह पूछा जा सकता है कि राज्य सरकार का प्रमुख जनसंपर्क पदाधिकारी होते हैं तो उन क्या होते हैं? मुख्य सचिव।
सचिवालय का कार्य संपादित करने के लिए कौन कौन होते हैं? मुख्य सचिव को विशेष सचिव, अतिरिक्त सचिव, संयुक्त सचिव, उप सचिव एवं अवर सचिव का सहयोग मिलता है। किसका किसका सहयोग मिलता है? मुख्य सचिव को विशेष सचिव, अतिरिक्त सचिव, संयुक्त सचिव, उप सचिव एवं अवर सचिव का सहयोग मिलता है। बिहार में कितने प्रमंडल हैं? नौ प्रमंडल हैं। इसके सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होते हैं? हिंदी में इसको आयुक्त और अंग्रेजी में कमिश्नर कहा जाता है। तो कितने प्रमंडल हैं? नौ प्रमंडल हैं। नौ प्रमंडल कौन कौन से हैं? सहरसा, पूर्णिया, तिरहुत, सारण सारण सॉरी, भागलपुर, मुंगेर, गया, ये सब है जो कि प्रमंडल है। बिहार राज्य में क्षेत्रीय प्रशासनिक व्यवस्था की सबसे प्रमुख इकाई क्या है? जिला है। तो क्षेत्रीय प्रशासनिक व्यवस्था की सबसे प्रमुख इकाई क्या है? जिला। इसके मुख्य अधिकारी को क्या कहते हैं? जिलाधीश कहते हैं या जिला पदाधिकारी भी कहा जाता है। वर्तमान में कुल कितने जिले हैं? अड़तीस जिले हैं। सबसे नया जो निर्मित जिला है वो उसका क्या नाम है? अरवल है, वो अड़तीसवां जिला। पूछा जा सकता है कि अड़तीसवां जिला बिहार का कौन सा है? तो वो है अरवल। अनुमंडल की संख्या कितनी है? 101। बिहार में अनुमंडलों की संख्या कितनी है? 101। बिहार में ग्राम पंचायतों के गठन हेतु स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कौन सा अधिनियम पारित हुआ था? उन्नीस सौ सैंतालीस में पारित हुआ था बिहार पंचायती राज अधिनियम। स्वतंत्रता के बाद जो ग्राम पंचायतों के गठन के लिए जो किया गया था उसका क्या नाम था? उन्नीस सौ सैंतालीस में बिहार पंचायती राज अधिनियम। पंचायती राज अधिनियम के तहत ग्राम पंचायतों में विधिवत अपना कार्य प्रारंभ किया। इसी के तहत है जो कि ग्राम पंचायतों में विधिवत अपना प्रारंभ किया पंचायती राज अधिनियम के तहत। बिहार में बलवंत राय मेहता समिति के सुझाव के आधार पर तीन स्तरीय पंचायत राज की व्यवस्था की स्थापना। ये पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा भी है कि इस तरह पूछा है कि तीन स्तरीय पंचायती राज की व्यवस्था की स्थापना किस समिति के द्वारा की गई है? तो बलवंत राय मेहता और एक है अशोक मेहता। अशोक मेहता क्या है? ये है दो स्तरीय। पूछा जाएगा तीन स्तरीय तो जब भी क्या होगा आंसर? बलवंत राय मेहता समिति। ग्राम स्तर पर जो तीन स्तरीय है वो क्या है? ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति एवं जिला स्तर पर जिला परिषद। तो ग्राम स्तर पर क्या हो गया? ग्राम पंचायत, प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति एवं जिला स्तर पर जिला परिषद।
ग्राम पंचायत का प्रधान को क्या कहा जाता है? मुखिया। और पंचायत समिति के प्रधान को प्रमुख, जिला परिषद के प्रधान को अध्यक्ष कहा जाता है, जिला जिला अध्यक्ष। तो ये तीनों हो गए, ग्राम पंचायत के प्रधान को मुखिया, पंचायत समिति का प्रधान प्रमुख, जिला परिषद का प्रधान अध्यक्ष कहलाता है। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में बिहार पंचायत समिति एवं जिला परिषद अधिनियम पारित किया गया। किस ईस्वी में पारित किया गया? बिहार पंचायत समिति एवं जिला परिषद अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। लागू कब हुआ यह? दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को। कब लागू हुआ है? दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी। यह अधिनियम संपूर्ण राज्य में प्रभावी ढंग से कब लागू हुआ? पूरे राज्य में ये 1980 में लागू हुआ। बिहार पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार जिला स्तर पर जिला आयोजन समिति का गठन करने का प्रावधान है। तो जिला स्तर पर जिला आयोजन समिति का गठन करने का प्रावधान किस अधिनियम के तहत है? तो बिहार पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार। जिला आयोजन समिति, ग्राम पंचायत समिति और जिला परिषद द्वारा आयोजित विकास योजनाओं के कार्यान्वयन में सहायता करेगी। साथ ही यह भी प्रावधान किया गया है कि सभी पंचायत संस्थाओं में एक तिहाई पद महिलाओं हेतु आरक्षण की व्यवस्था की गई है। तो क्या हो गया? जिला मतलब विकास योजनाओं के कार्यान्वयन में सहायता देने के लिए कौन कौन हो गए जिला के लिए? जिला आयोजन समिति, ग्राम पंचायत समिति और जिला परिषद हो गए। ये सभी पंचायत संस्थाओं में कितने महिलाओं को हेतु आरक्षण की व्यवस्था की गई है? एक तिहाई। ये पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि एक तिहाई महिलाओं का रिजर्वेशन है पंचायत, लेकिन बिहार में कितना है अभी हाल में? फिफ्टी परसेंट है। बिहार में नगर निगमों की संख्या कितनी है? पुराना डाटा है, इसमें अभी ग्यारह है। तो बिहार में नगर निगमों की संख्या कितनी है? ग्यारह है। पटना नगर निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुई थी। पूछा जा सकता पटना नगर की निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन। वार्डों की संख्या कितनी है? बहत्तर। बिहार राज्य की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई कौन सी है? तो सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई ग्राम पंचायत है। राज्य में ग्राम पंचायत के छह अंग होते हैं। कौन कौन है? ग्राम सभा, कार्यकारिणी समिति, मुखिया, ग्राम सेवक, ग्राम रक्षा दल तथा ग्राम कचहरी। पूछा जा सकता है कि राज्य में ग्राम पंचायत के कितने अंग हैं? तो छह अंग हैं। ग्राम सभा, कार्यकारिणी समिति, मुखिया, ग्राम सेवक, ग्राम रक्षा दल तथा ग्राम कचहरी। ग्राम पंचायत की कार्यकारिणी के प्रमुख को क्या कहा जाता है?
तो मुखिया कहा जाता है। ग्राम पंचायत के कार्यकारिणी के प्रमुख को क्या कहा जाता है? मुखिया कहा जाता है। मुखिया की सहायता के लिए किसका पद सृजित किया गया है? तो उप मुखिया का। मुखिया की सहायता के लिए किसका पद सृजित किया गया है? उप मुखिया। और कार्यकारिणी प्रमुख ग्राम पंचायत का कौन होता है? मुखिया होता है। ग्राम कचहरी ग्राम पंचायत की न्यायपालिका होती है। तो पूछा जा सकता है ग्राम पंचायत की न्यायपालिका का क्या नाम है? तो ग्राम कचहरी, जिसमें क्या रहते हैं? एक सरपंच सहित नौ पंच होते हैं, जिसमें एक सरपंच सहित नौ पंच होते हैं। ग्राम पंचायत का कार्यकाल ग्राम सेवक या पंचायत सेवक के अधीन होता है। किसके अधीन होता है ग्राम पंचायत का कार्यकाल? ग्राम सेवक या पंचायत सेवक के अधीन। पंचायत सेवक क्या होता है? सरकारी कर्मचारी होता है। तो पूछा जाता है पंचायत सेवक किस प्रकार का कर्मचारी होता है? सरकारी कर्मचारी। बिहार पंचायती राज अधिनियम के अनुसार ग्राम पंचायतों को एक ग्राम रक्षा दल गठित करने का अधिकार दिया गया है। तो बिहार पंचायती राज अधिनियम के कितने रक्षा दल गठित करने का अधिकार दिया गया है? ग्राम रक्षा दल गठित करने का वो है ग्राम पंचायतों को एक ग्राम रक्षा दल गठित करने का। प्रत्येक ग्राम में 18 से 30 वर्ष के सभी योग्य व्यक्ति ग्राम रक्षा दल के सदस्य होंगे। तो ग्राम रक्षा दल के सदस्य के एज कितनी होगी? प्रत्येक ग्राम के लिए 18 से 30 वर्ष। ग्राम रक्षा दल गाँव की पुलिस व्यवस्था है, इसको क्या कह सकते हैं? ये गाँव की पुलिस व्यवस्था है ग्राम रक्षा दल को। ग्राम रक्षा दल का प्रमुख का क्या कहलाता है? दलपति। ग्राम रक्षा दल का प्रमुख क्या कहलाता है? दलपति। पंचायत समिति का गठन किस अधिनियम के तहत हुआ है? बिहार पंचायत समिति तथा जिला परिषद अधिनियम 1961 के तहत हुआ है। तो पूछा जा सकता है कि पंचायत समिति का गठन किसके द्वारा? तो बिहार पंचायत समिति तथा जिला परिषद अधिनियम 1961 के तहत। पंचायत समिति के कितने अंग होते हैं? तो चार प्रमुख अंग हैं। कौन कौन है? पंचायत समिति प्रमुख एवं उप प्रमुख, अस्थायी समिति तथा प्रखंड विकास पदाधिकारी। तो चार प्रमुख अंग कौन कौन हो गए? पंचायत समिति प्रमुख एवं उप प्रमुख, अस्थायी समिति तथा प्रखंड विकास पदाधिकारी। पं हम्म। पंचायत समिति क्या करती है? विकास कार्यक्रमों के क्रियान्वयन में ग्राम एवं जिला के बीच एक कड़ी के समान है। तो पंचायत समिति का क्या काम है? ये विकास कार्यक्रमों के क्रियान्वयन में ग्राम एवं जिला के बीच एक कड़ी के समान है। पंचायत समिति का प्रधान क्या होता है? प्रखंड प्रमुख होता है। तो पंचायत समिति का प्रधान क्या होता है? प्रखंड प्रमुख होता है। बिहार पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार जिला स्तर पर जिला परिषद के गठन का प्रावधान है। तो बिहार पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार क्या है? जिला स्तर पर जिला परिषद के गठन का प्रावधान है। जिला परिषद हेतु कितनी जनसंख्या का चुनाव किया जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पचास हजार की जनसंख्या।
तो कितनी जनसंख्या की आवश्यकता पर एक सदस्य चुनाव किया जाता है, वो है पचास हज़ार जिला परिषद के लिए। बिहार में कितने अड़तीस जिले, पहले भी बताया गया है। जिला परिषद बिहार की त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की उच्चतम कड़ी है। तो तीनों में सबसे उच्च कड़ी कौन सी है? जिला परिषद है। तो ये हो गए बिहार की राज्य व्यवस्था। और बिहार के इतिहास के बारे में भी बताऊंगा, खासकर आधुनिक इतिहास के बारे में अगले वीडियो में बताऊंगा। और आप लोग कृपया इसको देखें और लाइक करें। अगर नए सब्सक्राइबर हैं या देखते रहें तो सब्सक्राइब करें। अगर कोई शिकायत हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, जिससे मैं और काफ़ी सुधार कर अच्छे ढंग से आपको बता सकूं। धन्यवाद।